बिहार में बढ़ते अपराध को लेकर आज आप लोग प्रतिरोध मार्च कर रहे हैं, लेकिन कल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक मीटिंग भी की थी, समीक्षा बैठक भी बुलाई थी डीजीपी और तमाम अधिकारियों के साथ।
देखिए, ये तो जब प्रतिरोध मार्च का ऐलान महागठबंधन की ओर से हुआ तो आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने समीक्षा बैठक बुलाई। ये प्रतिरोध मार्च का साइड इफेक्ट है और ये मीटिंग ईटिंग से नहीं होगा। जब तक अपराधियों की सेटिंग सरकार से समाप्त नहीं होगी, सरकार का इकबाल नहीं कायम होगा, तब तक आपराधिक घटनाओं में वृद्धि जो हो रही है वो रुक नहीं पाएगा। इसलिए महागठबंधन, इंडिया गठबंधन के लोग आज सड़कों पर उतर रहे हैं, प्रतिरोध मार्च कर रहे हैं। सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। अब सड़क से लेकर सदन तक सरकार को घेरने का काम होगा। जिस तरह अपराधियों का तांडव से बिहार करा रहा है, अब एक जिम्मेवार विपक्ष के रूप में चुपचाप इसे नहीं देखा जा सकता है। नेता प्रतिपक्ष श्री तेजस्वी यादव जी के ऐलान से पूरी सरकार में हड़कंप मची हुई है। अब बिहार नहीं संभल रहा इस सरकार से, इसलिए ये सरकार के जाने तक ये संघर्ष जारी रहेगा। जब तक सरकार से निजात बिहार की जनता को नहीं दिला देते, तब तक हम चुप नहीं बैठने वाले।
लेकिन आपके विपक्ष तो कह रहे हैं कि तेजस्वी यादव तो ट्विटर बॉय बने हुए हैं, वो तो रहते ही नहीं हैं और उनको तो बोलने का कोई अधिकार ही नहीं, क्योंकि राजद के समय तो क्या होता था अपराधियों का वो तो पता ही
देखिए, सत्ता में बैठे हुए लोग अपराधियों का लोकेशन नहीं ढूंढ पा रहे हैं, अपराधियों का ठिकाना का पता नहीं है, अपराधी गोली कब कहां किसे मार दे कोई पता नहीं। पहले अपराधियों का ठिकाना ढूंढे, अपराधियों को पकड़े। तेजस्वी यादव जी जनता के लिए जनता के साथ खड़े हैं। तेजस्वी यादव जी का फोबिया से पूरा भाजपा एनडीए के लोग ग्रस्त हैं। मच्छर भी काट रहा कह रहे हैं तेजस्वी यादव जी के कारण काटा है। तो पहले अपराध से निजात बिहार को दिलाएं, भ्रष्टाचार से निजात दिलाएं, तब तेजस्वी यादव जी की बात करें।
असम के मुख्यमंत्री हेमंत विश्व शर्मा ने कहा कि राहुल गांधी को जनसंख्या नियंत्रण का ब्रांड एम्बेसडर बना देना चाहिए।
देखिए, आसाम के माननीय मुख्यमंत्री हेमंत विश्व शर्मा जी थोड़ा गड़बड़ा गए हैं। आसाम में बाढ़ की जो हालात हैं उसके तो जनता को राहत नहीं पहुंचा पा रहे हैं, लेकिन वो विवादित बयान देने के लिए ही जाने जाते हैं। इनको भी इस तरह से विवादित बयान देने की होड़ बीजेपी में लगी हुई है। अब हेमंत विश्व शर्मा जी सबसे आगे निकलते जा रहे हैं। जिस संविधान की शपथ खाए हैं जनता की भलाई के लिए काम करने के लिए, वो काम हो पा हो नहीं पा रहा है तो राहुल गांधी जी की चिंता कर रहे हैं। पहले असम की जनता की चिंता करें।
कांवड़ यात्रा को लेकर जो नियम यूपी सरकार ने लाए हैं, अब जेडीयू के बाद चिराग पासवान ने भी इसका विरोध किया है।
नहीं, चारों ओर से बीजेपी के अंदर भी इस बात का विरोध हो रहा है। आखिर ये क्या कर रहे हैं? ये बीजेपी की मानसिकता दिख रही है कि आप जिस तरह से दुकान के सामने नाम प्लेट लगाने, नेम प्लेट लगाने की बात कर रहे हैं तो स्पष्ट मानसिकता है, आप हिंदू और मुस्लिम की सियासत कर रहे हैं, ये सब नहीं चल सकता है। ये सरकार के अंदर सरकार बीजेपी के लोग भी इसका विरोध कर रहे हैं और जो सरकार के सहयोगी हैं जेडीयू हो चिरा, इन लोगों को दबाव बनाना चाहिए। अगर इसी तरह से सरकार में बैठे लोग अपनी मनमानी चलाते रहे तो कल को श्री चिराग पासवान जी, आदर नीतीश कुमार जी, सबका अस्तित्व खतरे में हो जाएगा। इस पर रोक लगनी चाहिए। ये देश अपने नियम कानून संविधान से चलेगा, किसी के मनमानीपन से नहीं चल सकता है।